हेलो बच्चों, कैसे हो? I hope सब अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज आपका स्टार्ट होता है अकाउंट का फर्स्ट चैप्टर, जो क्या है? N P O, financial statement of not for profit organisations. देखो बच्चों, शॉर्ट फॉर्म में हम इसको क्या बोलते हैं? N P O, not for profit organisation. N P O मतलब क्या है? नेम से ही पता है आपको क्या है, not for profit organisation. Organisations समझ आया? Not for profit organisation. इसका मीनिंग देखो बच्चों, नेम से ही पता चलता है आपको। देखो, नोट, नोट का मीनिंग है नहीं, फॉर के लिए, प्रॉफिट लाभ, ऑर्गेनाइजेशन जो लाभ न कमाने वाली संस्था है, मीन जो लाभ नहीं चाहती हैं, अगर लाभ नहीं चाहती हैं तो वो ऑब्वियस है किस लिए होएगी, किस लिए होएगी? सर्विस मोटिव के लिए, सोशल मोटिव्स के लिए। समझाइए नहीं है? वो किसके लिए होती है? सर्विस मोटिव। आपको क्या देना चाहती हैं वो? सर्विसेज देना चाहती हैं, नहीं दे चाहती, मेन कि सेवाएं देना चाहती हैं वो आपको। सेवाएं कैसे हो गई, कौन कौन सी होगी, लाइक के देखिए अब इसमें कैसे कैसे। Such organisations include clubs, hospitals, school, religious institutions. ये सब क्या होते हैं जो हमें क्या देते हैं? सेवाएं। क्लब्स हैं वो भी हमें सेवाएं देते हैं। हॉस्पिटल्स, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वो हमें क्या देते हैं? फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन्स देते हैं, इलाज देते हैं अपना, देते हैं नहीं देते? देते हैं। स्कूल्स हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट स्कूल है वो भी हमारी क्या है, फ्री ऑफ एजुकेशन होती होती है, बट बहुत ज़्यादा क्या होती है, कम होती है उनकी फीस। तो इनका मेन मोटिव क्या है? सर्विस मोटिव। क्या है? सर्विस मोटिव। बच्चे ध्यान से समझना, N.P.O क्या है? N.P.O not for profit organisation, जिनका उद्देश्य क्या होता है? धन कमाना नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ लोगों को क्या देना होता है? मोटिव्स देने होते, क्या है? भलाई लोगों के लिए। समझाया नहीं हुआ है? कौन कौन सी सर्विसेज हैं? हॉस्पिटल्स हो गए, स्कूल्स हो गए, और भी बहुत चीज़ें हैं जो सिर्फ क्या देते हैं? सर्विसेज देते हैं।
अब देखिए these non profit seeking entity exist with a primary motive of providing service. इनका मोटिव क्या है? सर्विस देना है हमें। क्या है? सेवाएँ देना है हमें। देना है नहीं देना? देना है। The main source, अब देखो बेटा इनकी मेन सोर्स ऑफ इनकम क्या है? अब सर्विसेज तो देंगे, अब इनकी इनकम कहाँ है, इनको पैसे कहाँ से मिलते हैं? अब ये भी बात है, अब कोई ना कोई तो पैसे देगा ना इनको, कहाँ से मिलेंगे? Subscriptions, membership subscriptions, donation, grants. कहता है कि ये तीनों चीज़ें क्या होती है? देखो सब्सक्रिप्शन क्या होता है? सब्सक्रिप्शन होता है बेटा मेंबरशिप, मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन क्या होता है बेटा? सब्सक्रिप्शन ऐसे पैसे होते हैं कि मगर अगर आपको N.P.O में मेंबर बनना है, N.P.O में क्या बनना है, मेंबर बनना है, तो उसके लिए आपको मंथली या क्वार्टरली भी मतलब कि आपको क्या देना होगा, आपको पैसे देने होंगे, एक फीस देनी होगी, वो उनके हिसाब से कि वो कितनी भी दें लेंगे आपसे। तो वो कहता है कि आपको पैसे देना है तो वो क्या होगी, मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन। समझाया नहीं? डोनेशन है, लाइक आपने मंदिर बनवाना है या टेंपल है तो डोनेशन फॉर टेंपल भी आ सकता है, या नॉर्मल डोनेशन भी है, कोई 200 देता है कोई 300 देता है, वो क्या बोलते हैं उसको हम, डोनेशन। समझाइए नहीं आई? आगे अब आगे देखिए क्या बोलते हैं, they may also undertake trading activities in order to earn some profit. कहते हैं कि कई ऐसी एक्टिविटीज़ भी करते हैं जिससे इनको क्या मिले, प्रॉफिट मिले, लाभ मिले। अब देखो बेटा बिजनेस क्या होते हैं, दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं N.P.O not for profit organisation, एक क्या होती है प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। आपको याद होगा प्लस वन में चैप्टर था फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हम तीन चीज़ें बनाते थे। फर्स्ट है, कौन सा था फर्स्ट बताओ, याद होगा आपको। फर्स्ट है ट्रेडिंग अकाउंट, था या नहीं था? फर्स्ट, फर्स्ट कौन सा था? Trading account. सेकंड कौन सा है? Profit and loss account. Third क्या बनाते थे हम इनके साथ? बैलेंस शीट बनाते थे या नहीं बनाते थे? बनाते थे। अब ट्रेडिंग अकाउंट से हमें क्या पता चलता था? ग्रोस प्रॉफिट या लॉस, इससे पता चलता था।
अब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या बनता है देखिए बच्चे, इसमें क्या बनता था? नेट प्रॉफिट, नेट लॉस। समझाया नहीं है? अब वहाँ पे हम ये तीनों चीज़ें बनाते थे। किसमें? जो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस थी, जिसका क्या मेन मोटिव था? अर्न करना, किसको? प्रॉफिट को। समझाया नहीं है? अब इसका मेन मोटिव था अर्न, कि ऑर्गेनाइजेशन में क्या चाहिए? प्रॉफिट चाहिए या नहीं चाहिए। अब देखिए, अब इसमें क्या बनाएंगे? N.P.O में। N.P.O में तीन अकाउंट्स बनाते हैं हम। फर्स्ट कौन सा है? फर्स्ट कौन सा है? Receipt and payment account. Second कौन सा है? Income and expenditure account. Third क्या बनाएंगे? बैलेंस शीट। समझाइए नहीं है आई ना? अब रिसिप्ट एंड पेमेंट आपको आगे समझाएंगे क्या होता है ये दोनों चीज़ें। अब पहले ये देखिए बच्चे, मेन क्या है फीचर किसके? N.P.O के। क्या है मेन एम इज सर्विस। इसका काम क्या है? मेन सर्विस देना। किस चीज़ की? एजुकेशन की, हेल्थ केयर, स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, इन सब की क्या देनी है? सर्विसेज। इनका काम क्या है? सर्विस देना, ना कि क्या है? प्रॉफिट कमाना। सेकंड क्या है? Form. These organisations are set up as charitable trust. कैसे हैं ये सेटअप किए हैं? मतलब कि जो दान देने वाली ट्रस्ट होती है ना, वो है ये। टू ओ सोसाइटीज, दान देने वाली क्या है ये? ट्रस्ट हैं। सेपरेट एंटिटी, इसका मीनिंग क्या होता है बच्चे? देखिए, कहते हैं कि इसकी अलग ही अपनी पहचान होती है, अलग पहचान होती है, मतलब अलग ही एक अस्तित्व होता है कि इसमें ना एडमिशन ऑफ न्यू मेंबर होए या जाए या किसी की डेथ हो जाए, इस पर कोई भी इफेक्ट नहीं होएगा कंपनी का या किसी भी चीज़ का, पैसों का। समझ आई या नहीं आई? Yes, managed by elected members. These organizations are usually managed by a managing or executive committee. किसके द्वारा मैनेज की जाती है? मैनेजिंग और executive committee elected by its member. Major source of income क्या है? आपको पहले भी बताया था क्या होता है। डोनेशन, सब्सक्रिप्शंस किससे मिलते हैं? मेंबर से। डोनेशन ग्रांटेड, इसका क्या होता है? अनुदान। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, जो इन्होंने इनकम होती है ना, इनकी इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो उससे क्या मिली है इनको? इनकम। समझाया नहीं आया? यस। आगे क्या बोला हुआ है?
Surplus not distributed among its members मतलब कहता है कि कई टाइम हमारा इनकम क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है किससे? एक्सपेंडिचर से। खर्चे से हमारी इनकम क्या हो जाती है, ज़्यादा। तो तब ये बांटा नहीं जाता। किसमें नहीं बांटा जाता? मेंबर्स में। तब ये किसको दे दिए जाते हैं पैसे? इसको ना किसमें डाल दिया जाता है? कैपिटल फंड में। समझाया नहीं आया? कैपिटल फंड में क्या हो जाता है? इनको ऐड कर दिया जाता है। हो गया। अब क्या है seventh point accounts. These organisation also have to maintain, कहते हैं कि प्रॉपर अकाउंट इसको बनाने होते हैं। किसके लिए? लीगल रिक्वायरमेंट। समझ आया नहीं आया? लीगल मतलब कानूनी कागज, कानूनी कार्रवाई के लिए क्या बनाने होते हैं इसको? प्रॉपर अकाउंट्स बनाने होते हैं। Form of accounts, accounts of form कितने टाइप के होते हैं ये? They prepare their financial statement कब बनाते हैं? At the end of each accounting period. Accounting period कब होता है? एंड में, thirty first March. In the form of receipt and payment account. कौन कौन से अकाउंट्स बनते हैं इसमें? Receipt and payment, income and expenditure and a balance sheet. समझ आया? आगे देखिए बच्चे, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। ये देखिए बच्चे, ये बहुत इजी है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। ये क्या होता है रिसिप्ट एंड पेमेंट? बच्चे ये सेम आपका कैश बुक के जैसे होता है, सेम डिट्टो। जैसे आप कैश बुक बनाते हैं वैसे क्या बनाएँगे? रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। बिल्कुल लाइक रिसिप्ट एंड पेमेंट भी सेम है और कैश बुक भी सेम है। अब देखिए बच्चे, रिसिप्ट कैश बुक क्या है? नेचर ऑफ अकाउंट कैसे होता है? नेचर ऑफ अकाउंट क्या है, कैसे ये क्या है? रियल अकाउंट। क्या है ये? रियल अकाउंट। इसका क्या था फॉर्मूला, क्या बोलते थे इसको, रूल क्या था इसका? Debit what comes in, debit what comes in, credit what goes out. जो भी पैसा आता है वो किसमें लिखेंगे? डेबिट में। जब जाएगा तो किसमें होता है? क्रेडिट में। समझ आया या नहीं आया? यस आया। ये देखो नेचर ऑफ अकाउंट है, it is a real account. समझ आया नहीं आया? Debit what comes in, credit what goes out. Second है it start with the opening balance of cash in hand at bank. ये कैसे स्टार्ट होता है देखिए बेटा, यहाँ देखिए इसको कैसे बनाते हैं हम।
Receipt and payment account हमेशा कब बनाते हैं ये? At the end of the year. समझ आया? अब देखिए हमेशा ही ओपनिंग बैलेंस कैसे लिखते हैं? To balance B D, to balance B D. मान लो फाइव थाउजेंड है तो फाइव थाउजेंड, कैश में है तो अलग लिख देंगे, बैंक में है तो अलग लिख देंगे। समझ आया? अब डेबिट साइड में अब इसमें कौन से आइटम्स लिखी जाएंगी? कहता है कि कौन कौन सी आइटम्स इसमें लिखी जाएंगी। रिवेन्यू कहता है कि इसमें कौन सी नेचर की इसमें लिखी जाएंगी। देखो इसमें हम दोनों ही नेचर की लिखेंगे, रिसिप्ट की भी, रिवेन्यू की भी एंड कैपिटल की भी। इसमें सिर्फ हमारे को मिलने से मतलब है इसमें, चाहे वो रिवेन्यू नेचर हो चाहे वो क्या हो कैपिटल नेचर की हो। अब ये बताओ रिवेन्यू क्या होता है और कैपिटल क्या होता है? वे खर्चे जो बार बार होते हैं, अगेन एंड अगेन, है ना, चाहे वो करंट ईयर के हैं, चाहे वो पास्ट ईयर के हैं, चाहे वो क्या है नेक्स्ट ईयर के हैं, वो किस में लिखे जाएंगे? इसमें लिखा जाएगा, लिखा जाएगा ना। रिवेन्यू कौन से खर्चे होते हैं जो बार बार खर्चे होते हैं, अगेन एंड अगेन, समझ आया ना इसे? जैसे कि कैसे खर्चे हैं, मान लो कि कुछ भी है, खर्चे हैं, सैलरी देनी है, देनी है ना सैलरी, तो ये कब है, महीने बाद भी देते हो, दो महीने बाद भी देते हो। अब कैपिटल अकाउंट है, कैपिटल खर्चे कौन से होते हैं, जो उनसे एक बार होते हैं। कैपिटल रिसिप्ट कौन सी होती हैं, जो एक बार होंगी, जो एक बार मिलती है साल में। कैपिटल पेमेंट कौन सी होती हैं, जो एक बार होती हैं या बहुत कम होती हैं, वो कौन सी होती है, कैपिटल पेमेंट्स। रिसिप्ट इसमें कौन कौन से आएंगे, रिवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट। यहाँ पे क्या आएगी, by revenue payment, capital payment. समझ आया या नहीं आया? ये वापस समझाऊं, कोई बात नहीं। देखिए सबसे पहले बैलेंस बीडी होएगा, डेबिट वर्ड कम्स इन, जो भी हमें मिला है डेबिट साइड लिख देंगे। ये कौन सी होगी, डेबिट, ये क्या है, क्रेडिट। जो भी हमें मिला है वो यहाँ लिख देंगे, चाहे वो रिवेन्यू हो चाहे वो कैपिटल हो। जो भी हमने पेमेंट की है, जो भी हमने दिया है वो कहाँ लिख देंगे, क्रेडिट साइड। समझ आया नहीं आया? और चाहे वो करंट की हो, चाहे वो प्रीवियस की हो, चाहे वो किसकी हो, नेक्स्ट ईयर की, तो वो किस में लिखेंगे हम, किस में लिखेंगे हम वो, यहाँ पर क्रेडिट साइड।
समझ आया? हाँ जी। अब देखिए कहता है कि अब ओपनिंग तो हमने यहाँ लिख दिया टू बैलेंस बीडी, अब क्लोजिंग का लिखेंगे हमेशा by balance C D, by balance C D. समझाया नहीं आया? बाय बैलेंस सी डी। अगर कई बार बैंक ओवरड्राफ्ट हो जाता है तो किस साइड आ जाएगा? यहाँ पे डेबिट साइड। किस साइड आ जाएगा वो? डेबिट साइड। अच्छे से आया नहीं आया समझ? हाँ जी। एक और मेन बात है कि इसमें नॉन कैश आइटम्स नहीं लिखी जाएंगी। कौन से नहीं लिखी जाएंगी? Non cash item. Non cash item कौन कौन सी होगी? डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस जो कि हमारे बकाया है पिछले साल वाले, एक्रूड इनकम। समझ आई ना? तो ये तीनों चीज़ें इसमें नहीं लिखी जाएंगी। अगर हमें क्वेश्चंस में दिए हुए हैं ये तीनों चीज़ें तो ये हम इनको नहीं लेंगे। समझ आई या नहीं आई? यस। ये देखिए बच-, ये देखिए बच्चे, अब हमने ये मैंने आपके लिए फॉर्मेट बना दिया है, receipt and payment to balance BD, जो अपना ओपनिंग बैलेंस है कैश का या बैंक का, समझ आया? उसमें रिवेन्यू रिसिप्ट लिखनी है डेबिट साइड जो हमें मिली है, रिवेन्यू भी कैपिटल भी दोनों टाइप की। रिवेन्यू कौन सी होती हैं? जो बाबा मिलती हैं। कैपिटल कौन सी होती है? जो कभी-कभी मिलती हैं। अब क्रेडिट साइड क्या आएगी? जो भी हमने पेमेंट करनी है। अब बाय बैलेंस सीडी कैश का भी बैंक का भी। इसमें एक बात ध्यान दीजिए, इसमें कौन कोई से भी ईयर की पेमेंट या रिसिप्ट हो सकती है, चाहे वो पास्ट हो, प्रेजेंट हो या क्या हो, नेक्स्ट हो, प्रीवियस, करंट, नेक्स्ट। समझाया नहीं आया? आज तक के लिए आज का आपका इतना ही है।